Hi welcome to my channel. इस video में समझेंगे कि कैसे फाइंड करते हैं एरिया ऑफ ए Polygon. तो आप जानते होंगे कि एक Polygon, जैसे कि आपका triangle से स्टार्ट करते हैं, polygons बहुत सारे हो सकते हैं, है ना। जैसे कि हम पहले triangle ले सकते हैं, triangle, दूसरा क्या है स्क्वायर, या फिर बोल सकते हैं क्वाड्रिलेटरल, स्क्वायर आर बोल सकते हैं, जनरली बोल सकते हैं क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, क्वाड्रिलेटरल। तीसरा हो गया क्या पेंटागन, जिसमें फाइव साइड्स होते हैं। तो पेंटागन में दो तरह के हो सकते हैं, regular pentagon और irregular pentagon. ओके, तो regular pentagon होगा तो क्या होगा, regular में क्या होता है कि ऑल साइड्स आर इक्वल, ठीक है, लेकिन irregular में क्या होता है, all sides are not equal. और वैसे ही होता है फिर हेक्सागन, नेक्स्ट हो जाएगा हेक्सागन, ठीक है। हेक्सागन में क्या होता है, सिक्स साइड्स होते हैं। वैसे ही हेप्टागन, हेप्टागन में सेवन साइड्स होंगे, और इन सभी में regular और irregular polygons. तो इन सब की बात करेंगे, इनकी एरिया फाइंड कैसे करेंगे, ठीक है। तो जैसे कि triangle के एरिया तो आप जानते ही हैं क्या होता है, इसका फॉर्मूला भी होता है one by two into base into height, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, triangle की एरिया फाइंड हो गई। स्क्वायर और rectangle, स्क्वायर rectangle या फिर trapezium, ये सारे क्वाड्रिलेटरल्स हैं, ठीक है। तो square, rectangle, trapezium and rectangle, इन सबका एरिया फाइंड करने का फॉर्मूला अलग अलग है, है कि नहीं। लेकिन पेंटागन का एरिया फाइंड करने के लिए कुछ भी नहीं है फार्मूला, और हेक्सागन का भी एरिया फाइंड करने के लिए कोई फार्मूला नहीं है, और हेप्टागन या ऑक्टागन या नोनागन या डेकागन, इन सब के लिए एक स्पेसिफिक फार्मूला नहीं बनाया गया है, ठीक है। तो कैसे फाइंड करेंगे फिर इन polygons के एरिया, ठीक है, यही समझना मेन है इस video में। तो यहाँ पर मैंने कुछ ड्रा किए हुए हैं डिफरेंट polygons. तो ये है आपका पेंटागन जो कि irregular है, और ये पेंटागन है जो कि regular है, और ये हेक्सागन है जो regular है, और ये ऑक्टागन है जो regular आप मान सकते हैं। तो खैर मैं समझा रहा हूँ यहाँ पर कि कैसे निकालेंगे, यहाँ पर आप सबका निकाल सकते हैं, regular हो या irregular, ठीक है। समझिए ध्यान से, यदि मान लीजिए आपको ऐसा दे दिया पेंटागन और कहा कि इसका एरिया कैसे फाइंड करेंगे, या फिर ऑक्टागन दे दिया ये वाला ऑक्टागन और हेक्सागन, या फिर कोई भी दे दे फिगर और Polygon, और दे दे कि फाइंड करिए इसका एरिया, तो कैसे फाइंड करेंगे। आपको सबसे पहले क्या करना है कि उस फिगर को, उस फिगर का डिफरेंट पार्ट करना है, और कौन से parts, non overlapping parts. Non overlapping parts का मतलब क्या हुआ, नॉन ओवरलैपिंग पार्ट्स का मतलब कि ऐसे पार्ट्स में डिवाइड करिए कि उसके पार्ट्स एक दूसरे को सब ओवरलैप ना करें, और वो जो पार्ट्स होने चाहिए, जो आप पार्ट्स करेंगे वो पार्ट्स होने चाहिए rectilinear पार्ट्स, rectilinear figures के फॉर्म में। rectilinear figures क्या होते हैं, यही triangle, स्क्वायर, पेंटागन, हेक्सागन, है ना। triangle, स्क्वायर, rectangle और ये trapezium, parallelogram, ये सारे क्या हैं, rectilinear फिगर्स हैं। तो यहाँ पर जो पेंटागन दिया हुआ है इसके डिफरेंट पार्ट्स करेंगे तो कैसे करेंगे, देखिए पहले पहले क्या करिए कि इसके एक, इसका एक डायगोनल खींचिए, डायगोनल, ठीक है। तो इसको यदि हम इस पॉइंट से यदि मैं क्या करूँ, यहाँ पर डायगोनल खींचूं और इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिला दूँ तो ये हो गया एक डायगोनल, ठीक है। अब इस ये डायगोनल खींचने के बाद अब यहाँ पर देखिए ये जो नीचे वाला पार्ट है ये एक क्या बन गया, ये एक बन गया है triangle. तो इसकी एरिया निकाल सकते हैं हम लोग। और ऊपर वाला जो ये बना हुआ है ये कोई फिगर नहीं दिख रहा है, ये क्वाड्रिलेटरल है, लेकिन इसके दो पैरेलल साइड्स नहीं हैं, इसलिए इसको थोड़ा सा और पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा, या फिर इसको भी हम और कर सकते हैं। मतलब कहने का मतलब है ना कि इसको हम डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करेंगे फिलहाल में। तो हम यहाँ से यदि परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं, यहाँ पर परपेंडिकुलर याद रखिए, परपेंडिकुलर ड्रा करना है। परपेंडिकुलर ड्रा इसलिए करेंगे क्योंकि यहाँ पर बन जाएगा एक राइट एंगल triangle, और राइट एंगल triangle की एरिया निकालना आसान होता है, one by two into base into height, है ना। और यहाँ पर भी एक परपेंडिकुलर ड्रा कर लीजिए इस, इस डायगोनल पर। तो ये जब आप ड्रा करेंगे परपेंडिकुलर तो देखिए यहाँ पर होगा क्या, ये अब जो है ऊपर वाला जो क्वाड्रिलेटरल है यह तीन पार्ट्स में डिवाइड हो गया है, और ये तीनों पार्ट्स क्या है, रेक्टिलिनियर फिगर्स हैं। मतलब कि पहला वाला एक triangle है, ये वाला क्या है, ये वाला एक triangle है, और ये क्या है, एक trapezium है, और ये वाला क्या है, ये एक triangle है फिर से। तो इन तीनों का अलग-अलग एरिया फाइंड कर सकते हैं, क्योंकि सब कुछ दिया रहेगा। क्वेश्चन में क्या है कि आपको सब कुछ दिया रहेगा, ये अलग से दिया रहेगा कि ये लेंथ कितना है, ये दे दिया गया टू सेंटीमीटर है, और ये आपका फोर सेंटीमीटर है, ऐसा दिया रहेगा, डेफिनेटली दिया रहेगा, ठीक है। तो आप इसकी एरिया फाइंड कर सकते हैं one by two into base into height, base means two और हाइट मीन्स फोर, ठीक है। टू टू कट जाएगा, यहाँ मिलेगा फोर सेंटीमीटर स्क्वायर। यदि सेंटीमीटर में टू ये दिया हुआ है और ये भी दिया हुआ है तो ठीक है। वैसे ही trapezium के एरिया फाइंड कर लेंगे अलग से, क्योंकि आप कैसे पता कि ये trapezium है, ये भी तो बात है ना। देखिए trapezium में क्या होना चाहिए, दो पैरेलल साइड्स होना चाहिए और दो नॉन पैरेलल साइड्स होना चाहिए, यही ना। तो किसी भी एक लाइन पर, जैसे ये हमारी एक लाइन है, ये वाली जो देख रहे हैं आप, जैसे मैं ये घुमा रहा हूँ, ये जो एक लाइन सेगमेंट है, इस लाइन सेगमेंट पर दो परपेंडिकुलर लाइंस ड्रा की गई हैं, एक ये वाली और एक ये वाली। तो यदि हम एक लाइन पर दो परपेंडिकुलर लाइन्स यदि ड्रा करते हैं तो ये दोनों परपेंडिकुलर लाइंस जो है एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। ये कंफर्म आइडिया है, आप इसको याद कर लीजिए। मीन्स एक लाइन पर यदि दो परपेंडिकुलर लाइंस ड्रा करेंगे तो ये दोनों परपेंडिकुलर लाइंस एक दूसरे के पैरेलल होंगी। तो ये दोनों क्या है, एक दूसरे के पैरेलल हैं। तो दो पैरेलल लाइंस हो गई, और ये, ये जो दोनों लाइंस हैं, ये वाली और ये डायगोनल का कुछ पार्ट, ये वाला और ये वाला, ये दोनों पैरेलल नहीं है। तो नॉन पैरेलल साइड्स दो होने चाहिए और दो पैरेलल साइड्स होने चाहिए। तो ये एक्चुअली क्या है, ये ये एक्चुअली trapezium है। तो इस तरह से डिवाइड करके हम जो है इस trapezium के एरिया फाइंड कर लेंगे, क्योंकि इसका भी दोनों पैरेलल साइड्स का ये लेंथ दिया रहेगा। ये मान लीजिए कि एट सेंटीमीटर दिया हुआ है, और ये वाली लेंथ भी दिया रहेगा कि ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो कितना है, ठीक है। तो आपको ऐसा दिया रहेगा क्वेश्चन में, तभी आप फाइंड कर पाएंगे। और इस triangle के एरिया भी निकाल लेंगे, one by two into base into height. Base क्या है आपका, बेस आपका ये है ये वाली लेंथ, और हाइट क्या है ये वाली लेंथ।
ठीक है। और नीचे वाला जो triangle है इसको भी हम डिवाइड कर सकते हैं दो पार्ट्स में। यदि आपको पूरा कंप्लीट ये हाइट नहीं पता तो इसको दो triangle के फॉर्म में भी डिवाइड कर सकते हैं। किस तरीके से, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रा करेंगे हम इस बेस पर, और यहाँ से आपको मिल जाएगा ये दो ट्रायंगल्स, एक triangle ये हो गया और एक triangle ये हो गया, ठीक है। और इन दोनों triangle की एरिया जो है आप अलग अलग फाइंड कर सकते हैं, one by two into base into height, और बेस आपका ये रहेगा और हाइट आपका ये रहेगा। इस triangle के लिए क्या रहेगा, बेस आपका इतना और हाइट ये, या फिर आप उस पूरे triangle का एरिया एक साथ निकाल सकते हैं, पूरा बेस लेना पड़ेगा आपको पूरा कंप्लीट यहाँ से यहाँ तक, और हाइट लेना पड़ेगा ये। तो क्वेश्चन के अनुसार करेंगे हम, क्वेश्चन में जो दिया रहेगा उसके अनुसार करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पर आते हैं, देखिए इसकी एरिया हम दो तरीके से फाइंड कर सकते हैं। एक जो हम यहाँ से यदि हम ऐसे करके इसको दो पार्ट्स में डिवाइड कर दें यहाँ से, ठीक है, यदि हम इस तरीके से दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं तो क्या होगा कि आप देख सकते हैं, एक्चुअली हम थोड़ा सा अच्छे से डिवाइड करें इसको, ओके, तो आप देख सकते हैं कि ये दोनों पार्ट्स, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ये दोनों पार्ट्स क्या हैं, ट्रेपीज-, ट्रेपीजियम्स हैं, ओके। trapeziums में ऑलरेडी डिवाइड हो गया है, तो trapezium में यदि हो गया तो हमारा लेंथ यदि दिया रहेगा पैरेलल साइड्स का और इस डायगोनल का लेंथ भी दिया रहेगा, मतलब ये परपेंडिकुलर जो डिस्टेंस है इस वर्टेक्स का और इस लाइन से जो डिस्टेंस है परपेंडिकुलर, यदि ये दिया रहेगा तो हम आसानी से इसका फाइंड कर सकते हैं। तो हम ये एक तरीका है फाइंड करने का, और दूसरा एक तरीका है वो है ये वाला, रुकिए, हाँ, अब इसको जो है हम इस तरीके से भी डिवाइड कर सकते हैं, यहाँ से इसको ज्वाइन कर दीजिए, ओके सॉरी, ये मतलब थोड़ा सा इसको हम ज्वाइन कर दें यहाँ से यहाँ तक, तो ये देखिए ऊपर वाला एक triangle बन गया, ये क्या है, एक triangle है, और ये क्या है, ये जो है एक स्क्वायर बन जाएगा या फिर rectangle बन जाएगा। तो स्क्वायर और rectangle बनेगा या स्क्वायर बनेगा तो इसका एरिया फाइंड कर सकते हैं अलग से, और ये जो triangle बनेगा तो इसकी भी एरिया फाइंड कर सकते हैं अलग से, ओके। तो हम दो तरीके से एक पेंटागन को सॉल्व कर सकते हैं उसके एरिया फाइंड करने के लिए। तो अब आते हैं हेक्सागन में। तो हेक्सागन में क्या होता है, regular और irregular दो तरीके हो सकते हैं। यदि regular रहेगा तो फाइंड करना बड़ी आसान रहेगा। तो जैसे कि यहाँ पर ये regular दिख रहा है, तो क्या करना है, इसमें भी डिफरेंट पार्ट्स में इसको डिवाइड कर लेना है। तो यहाँ से इसको ज्वाइन कर लीजिए, ये आपने दोनों ज्वाइन कर लिया और इसको ज्वाइन कर लिया। केवल यही दोनों ज्वाइन करने से क्या हो गया, देखिए ये triangle, rectangle और triangle में डिवाइड हो गया है कि नहीं। ये triangle बन रहा है, तो triangle की एरिया फाइंड करने के लिए क्या करते हैं, base one by two into base into height करते हैं, तो आराम से इसकी एरिया फाइंड हो जाएगी। और इसकी एरिया फाइंड करने के लिए लेंथ इंटू ब्रेथ, rectangle है ये, ठीक है, तो regular हेक्सागन में बड़ी आसान होता है, ठीक है, ये फाइंड करना। या फिर हाँ, इसमें जो है आप हाइट जो है ड्रा कर सकते हैं, यहाँ से, यहाँ से परपेंडिकुलर ऐसे ड्रा कर दीजिए तो ये हाइट हो गई, यहाँ से परपेंडिकुलर इस पर ड्रा कर दीजिए तो ये हाइट हो गई। बस इतना ही पता होना चाहिए इसमें, और कुछ नहीं है। तो इसका लेंथ और ब्रेथ उस पता होना चाहिए। तो ये सब क्वेश्चंस पे दिया रहेगा कि इसका लेंथ इतना है, ब्रेथ इतना है, ठीक है। जब आप सॉल्व करोगे इसका, जो मैं बता रहा हूँ आपको R D SHARMA का जो क्वेश्चंस है या फिर R S Aggarwal में जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं उनको आप सॉल्व करेंगे तो उसमें दिया रहेगा उसके सारे पार्ट्स को, ठीक है। तो बड़ी आसान होता है सॉल्व करना। वैसे हम सारे एक्सरसाइज सॉल्व किए हैं, यदि आप जा करके देखेंगे तो सबको आपको सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे R S Aggarwal और R D SHARMA दोनों के, ठीक है। तो यहाँ पर आप कैसे फाइंड करेंगे, तो आपको ये दिया रहेगा, जैसे मान लीजिए कि ये टू दे दिया और ये पूरा लेंथ दे दिया है फोर सेंटीमीटर यहाँ से लेकर के और यहाँ तक, ठीक है। और ये दे दिया है थ्री सेंटीमीटर कहाँ से, यहाँ से लेकर के यहाँ तक, मीन्स ये, और ये भी फोर सेंटीमीटर होगा, ठीक है। और ये जो हाइट है वो टू सेंटीमीटर आपको दे दिया। तो कैसे फाइंड करेंगे इसकी एरिया, तो क्या करेंगे, इसकी एरिया फाइंड करने के लिए पूरा कंप्लीट ये जो triangle है, इस triangle की एरिया फाइंड करने के लिए आपको जानते हैं one by two into base into height. Base कितना है फोर हो जाएगा, इंटू हाइट कितना हो जाएगी टू हो जाएगी, है कि नहीं। तो टू से कैंसिल होगा, यहाँ मिल जाएगा टू। अब इसकी एरिया निकालेंगे कैसे, तो लेंथ इंटू ब्रेथ होता है, तो लेंथ कितना है फोर, ब्रेथ कितना है थ्री, तो मिल जाएगा कितना फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर ये मिल जाएगा, ठीक है। सेंटीमीटर में सारे लेंथ दिए हुए तो। और यहाँ पर जो इसकी एरिया होगी वो उतना ही होगी जितना ऊपर वाले की होगी, क्योंकि ये क्या है, ये regular हेक्सागन का फिगर है और regular हेक्सागन में ऊपर वाले triangle का जो एरिया होगा वही नीचे वाले triangle का एरिया होगा। तो नीचे वाली triangle का एरिया भी टू सेंटीमीटर स्क्वायर आएगी। और सबको ऐड करेंगे तो मिलेगा twelve plus two plus two means हो जाएगा सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ऐसे करके मतलब कि ऐड करके आप जो है पूरा कंप्लीट इस फिगर का हेक्सागन का एरिया निकाल सकते हैं। यदि ऑक्टागन की बात करें तो ऑक्टागन में देखिए यहाँ पर भी आपको यदि regular ऑक्टागन दिया रहेगा तो regular ऑक्टागन में आप देखिए यहाँ पर इसको इस यदि आप इसे ज्वाइन कर दें और इसको यहाँ से ज्वाइन कर दें तो देखिए आपको ऐसा मिलेगा कुछ, और ये जो साइड होगी ना ये पैरेलल होगी, मतलब एक trapezium हो जाएगा। तो ये जो फिगर बन जाएगा ये बन जाएगा trapezium, trapezium, और ये भी एक क्या बन जाएगा trapezium. तो इसका आप यदि जानते होंगे बेस जो फॉर्मूला होता है उसको लगा करके आप निकाल सकते हैं। और ये क्या है, एक rectangle बन जाएगा। यदि regular ऑक्टागन रहेगा तब मिलेगा ऐसा, ठीक है। यदि irregular रहेगा तो इसको और भी पार्ट्स में डिवाइड करना पड़ेगा। जैसे कि irregular रहेगा तो आपको यहाँ से भी डिवाइड करना पड़ेगा, तो ये ऐसे कर दीजिएगा 90 डिग्री पे, ठीक है, प्रोजेक्शन। तो ये एक triangle बन गया, और यहाँ पर भी 90 डिग्री करना पड़ेगा, यदि regular ऑक्टागन नहीं रहेगा तब करेंगे ऐसा, ठीक है। तो ऐसा हो गया, ये एक triangle मिल गया, one by two into base into height मिल जाएगा, और ये जो है एक trapezium बनेगा यदि irregular रहेगा तो, और ये जो है अलग triangle बनेगा तो इसका अलग से निकाल लेंगे। फिर यहाँ पर भी आपको ये ज्वाइन करना पड़ेगा परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ठीक है, और यहाँ पर भी आपको ये बनाना पड़ेगा। तो मतलब कि हम डिफरेंट पार्ट्स में, रेक्टिलिनियर पार्ट्स में डिवाइड करके, रेक्टिलिनियर फिगर्स में डिवाइड करके एक Polygon का एरिया फाइंड कर लेते हैं। तो इसमें बस इतना ही है। तो आप यदि एक पार्टिकुलर क्वेश्चन देखेंगे तो उसमें मैंने पूरा सॉल्व किया है, आप उसको भी देख करके देख सकते हैं। तो R D SHARMA का जो एक्सरसाइज 20.3 है चैप्टर 20 का, जिसका नाम है area of a trapezium and a polygon, उसका मैंने पूरा सॉल्व किया हुआ है, तो आप उसको देख सकते हैं। ओके, तो इस video में इतना ही रखते हैं। और इसके एरिया फाइंड करने के लिए बहुत सिंपल है, आपको डिवाइड करना है डिफरेंट छोटे छोटे पार्ट्स में, जैसे triangle, square, rectangle, parallelogram या trapezium, और उसकी एरिया फाइंड करके ऐड कर लेना है। That's the formula only. <laughs> अभी तक कोई स्पेसिफिक फार्मूला नहीं मतलब डिसाइड किया गया है किसी भी Polygon के लिए, मतलब पेंटागन से आगे, पेंटागन और पेंटागन से आगे के लिए। Okay, thank you so much for watching. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट video में। बाय।